नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स लॉषाण वॉषाण कर दो जेन समय फो जार झाहार झाटिया खीर डाल झालो माजड़ा पुटति एिए और पे जाल सब्सेया है जार रहार धार जार थे जार जे पार धाल झांड़ुझा जार जाता है। कर दो कर दो कर दो खो कर दो कर दो अग्रेट आप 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 कि आप मा तॉलिया देना आई आई मा के हाथ से तॉलिया लिये भी ने इसका ना ना पुरा नहीं होता चुटी मेरी कमीज प्रेस कर दी में हाँ बबा कर दी है के तो ऐसे रहे जैसे बताया बगर करूंगी नहीं अभी ला रही हूं पिया मिलन को जाना सुबा के नौ बजी लेकिन यह अभी तक चार बजा रही है रोज चार पर आके अतक जाती है तू कोई नमक की बनी नहीं जो पानी डलते ही गुल जाएगी अरी चल बाबुजी यह घ क्यों कि मुझे 10 बजे पहुशना था और बहुत देरी हो चुकी है चार बज चुक है पता है चार बगरी बंद है पता नहीं क्या काम करता है मुझे तो आज तक समझ में नहीं आया है नाश्टा करने के लिए इसके पास तरह नहीं है एक बिदुन आर एक में थोड़ी आता है क्या बेटा तुझे जंड़ा चाहिए हाँ कि यह ले सारे जहां से अच्छा हिंदुस्ता हमारा मुझे मालूमता तुम यहीं मिलोगे अगले हफते फाइट फिक्स कर रहा हूं इस मुकाबले में पैसा भी अच्छा मिलने की उम्मीद है भावी भी आगी ए चुम बैटना हालो भावी हाई क्यों ठीकी तो कह रहा है वो क्या ठीक कह रहा है तुम्हारे पापा वैसी हमारा मिलना जुलना पसंद नहीं करते और जब से उन्हें पता चलाया कि मैं क्लब में भी डांस करता हूं तब से तो क्लब में गाते हो तुम घ वइए तुम खड़र याओ कgate बादे श्ड़र विए तुम आते हूं Ó वर्सणाश्ति व incarn headache झाल Oh-oh-oh-oh-oh Oh-oh-oh-oh-oh Bad Boys Bad Boys Bad Boys Bad Boys Bad Boys We're Bad Boys We're Bad Boys Let's have some fun It's Saturday night We want someone We're Bad Boys Let's have some fun It's Saturday night, we want someone Kali kali akh wali, chalegi Lal lal hot wali, chalegi Uste wali, nakre wali, chalegi Lumpi lumpi baro wali, chalegi We are bad boys, we want bad girls Unmeh pada hai tam We are bad boys, let's have some fun It's Saturday night, we want someone We are bad boys, let's have some fun It's Saturday night, we want someone Girls, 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 girls High, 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 girls Ya, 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 ya Ya, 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 ya Bugg, boog, boogie, boog, boogie, boog, boogie Chiddi, chiddi bang bang karne aay Bad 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 boys se sun low Guh, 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 guh karne aay संतो बनतो राणो प्रीतो मैं तेरा जटे तू मेरी बिलो पंगडा पालो रॉला पालो ना कहिला के रात पितालो लव लव करना तुमें सिखाएं दिल का धरगना तुमें सुनाएं पंपक्त पंगडा पंपक्त पंगडा परता हटा दिखा दे मुकडा हमें अच्छी लगती है sweet boy miss हमें अच्छी लगती है जोश वाली kiss हमें अच्छा लगता है rap break dance हमें अच्छा लगता है non romance अच्छा लगता है देखते तुम्हें हंदियां है भरता है देखते तुम्हें खुसन ये बना है तेरा प्यार के लिए कले से लगा ले तु करार के लिए shame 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 यूही CTR बजाते हो कच्छी कच्छी कलियों से फाइदा उठाते हो तुम्हें कितनी गल्सा दिल लिया लूट दिल मेरा कैसा है कर दू तुम है shoot वो-टुम्हें वो-टुम्हें कर दो कर दो पीछे पीछे आने वाला चलेगा We are bad girls, we want bad boys उन में बाला है तो We are bad girls, let's have some fun Saturday night, we want some wine We are bad girls, let's have some fun Saturday night, we want some wine Oh, oh, oh Oh, oh, oh Oh, oh, oh Oh क्या बात है मा कुछने बेता सोजा मा की आखो में नीम की जगा आसू और पेटा सोजाए मा तु बता मुझे बात क्या है पीटा मा बापका फर्ज है कि आउलाद को आराम दे मगर मैंने तो तुम्हें सिर्फ परेशानी और तकलीफ ही दिये कैसी बाते करती है मा तुने मुझे जनम दिया है और पेटा जी ने एजूकेशन और अब मैं बच्चा नहीं रहा पड़ा हो गया हूं इसलिए घर की हर परेशानी और तकलीफ दूर करना मेरा फर्ज है अब बता तकलीफ क्या है बेटा तु तो जानता है तेरे पिताजी की तब ये ठीक नहीं रहती दिन बद दिन उनकी सियत गिरती जा रही है और छोटी अब छोटी नहीं रही जवान हो गई है उसकी शादी करनी है यही चिंता मुझे सताती है बस मा इतनी छोटी सी बात पर इतने कीमतियासु बहार ही हो अरे मैंने डॉक्टर से बात भी कर लिए और अगले हफते ही पिता जी को चेक अप के लिए लेके जा रहा हूं और रही अब चोटी की तु उसकी चिंता छोड़ो उसके लिए अच्छा सा लड़का ढूंड फिर दे कितने दूमधाम से मैं उसकी शादी करता हूं दूमधाम तो छोड़ो आजकल सीधी साधी शादी के लिए भी लाग देड़ लाग खर्चों जाते कहां से लाएगा इतने सारे पैसे अरे अपनी कंपनी से एडवान से लूगा या दोस्तों से उधार मांग लूगा और तब भी नहीं हुआ तो तो भी तू चिंता मत कर माँ यह बीसवी सदी है आजकल गरीब से गरीब आदमी भी कम से कम लखपती होता है क्योंकि उसके पास यह कीमती शरीर है अरे मा अगर मैं अपनी एक किड़नी भी बेचू ना तो भी छोटी की शादी हो जाए जिस मां के पेट से इतना बड़ा शरीर मिला हो उस मां के लिए अपने पेट से मां एक किड़नी नहीं दे सकता मर थोड़ी ना जाऊंगा मां बोल आज क्या नहीं मुसीबत आन पड़ी है हम लोगों की जिंदगी में एक ही तो मुसीबत है रोटी और उसके लिए पैसा चाहिए और मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए बहुत सारा पैसा एक आइडिया देता हूं ये नुकड़ पे बैंक है ना लूट ले तेरा मतलब ह मैं घरवालों को मुसीबत में डालकर खुद अंदर बढ़िया हूं दोस्त मुझे पैसा चाहिए लेकिन इमांदारी का घर पे राशन भरना है थोटी की फीज दूद वाले का बिल अच्छा बाबा मैं आज रात को ही तेरी फाइट फिक्स करता हूं ओके ओके चला जे चोह चीन दो करते जाओ tweaks माडम मैं तुम्हें कितनी बार कह चुका हूं कि बातों से पेट नहीं बर था उसके लिए काम करना पड़ता रह ने तुम ranks द करने के लिए नहीं है थोड़ा प्यार ब cit4 ना बहुत ज़रूरी है मानता हूं लेकिन अग्र काम नहीं करूँगा तो पैस पैसे कैसे कमाऊंगा? पैसे की चिंता मत करो वजये. तुम अच्छी तर जानते हो कि लाग दो लाग बैंक से निकाल कर तुम्हें देना मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है. लेकिन तुमसे पैसे लेना मेरे लिए बहुत मुश्किल है. मैं अपने परिवार को अपनी मैनत से कमायोई रोटी खिलाना चाहता हूँ. किसी के तुफ़े यहां. ए, नाराज होगे क्या? नहीं. तो बताओ, फिर कम मिलोगे? तुम मेरा यूद देखने आ रही हो शाम को. यह भी कोई पूछने की बात है. तो पर भाही मेलेंगे? प्रमिस? प्रमिस. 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 को लिए ओग मैं! हुआ! कि वब खिरक पिंग में ये ल weave इसकेप़ग सेनुवाक प्लिजरी रिज अचतना निए वज मेंदरी कि अ पीदर कि यगigorए प्लुछ हो बने ही थे लगद िट येदे हैं कि tôi हु़ स् router ले लग धने लागक इसका हैं वारा लुटाया। बारा लब मजूzd लब रेणितेत valor अमका भी वे र आपी शेल लिदाव उिसर आभी वे वारी न कारे इशतिवावाव अर्शम दिवे प्टदवा cents वे樂ी गपळाव म'Tinas व Yeshua मैं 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 वे दीओ ये तर ये अुल मैं भो आखर ये चुल तक सुई नहीं तेरे घर लोटने से पहले आज तक कभी सुई हूं इतनी देर कहां लगा दी चल आ जाए आज काम बहुत ज्यादा था मा इसलिए थोड़ा उबर टाइम करना पड़ा आज थोड़ा कम काम किया कर बेटे देख तो रात के दो बजने को आए फिर सुमा उठकर तो साथ बज़े काम पर निकल जाएगा इस तरह तो तेरी सहत खराब हो जाएगी बिता बाबुजी कमपनी के ओरडर भी तो पूरे करने ही पड़ेंगे बास बास अब बाते मत कर चल खाना खाले अरे इसे क्या हो गया इसने गुस्टे से क्यों देख रही है मां से मिल मगर अपनी छोटी बेहन की बारे में जूटे मुभी पूचा की का है वो बास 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 लड़ाई जगडा सबेरी दिन बर का ठका घर आया है यल्दी खाना खाके सुजाने दी आज बहिया को खाना मैं दूंगी आउ बहिया कला में देख के रहे हैं खानोगा तूजा वोटिर अमने च्ला मत करो भगे मुझे बिल्कुल यहीं आ रही चलको चल देखां वा अरे दिखाओ तो सही है ना कुछ नहीं हुआ मैं कहते हूँ दिखाओ भाया यहाथ इसी पुरी तर से कैसे कट गया छोटी सी छोटे ठीक हो जाए मैं जानती हूँ आप company में salesman नहीं बलकि किसी ऐसी जगा काम करते हैं आपको अपना खून तक बहाना पड़ता है इस घर के लिए आप कितना करेंगे भाया सिर्फ इस घर के लिए ही नहीं यह सब मैं इसलिए भी कर रहा हूँ कि तुझा भी इस घर से निकालना है किसी ऐसे घर बेजना है जहाँ बहुत सुक मिले तुझे लिया आज आपको मस्तेक वादा करना होगा चाहें कितना ही दर दो कितने ही तकलीप हो सिर्फ मैं रोंगे आप नहीं लेलो ए मा क्या है इधर आना अरे बताओ तुसे इधर तो आ क्या है बताओ पैट बोल आज तारीक कितनी है तारीक तेरा और महीना जुले क्यों क्या मा मैं भूल गया लेकिन तुझे तो याद रखना चाहिए कि आज तेरा जुलाए याने कि तेरा जनम दिन आरे अरे हां आज तो मा का जनम दिन है याद कुछ रहता निया गाना वना शुरू कर देती है ला शक्रगा डबा दे यह लो मुझ मिठा कर मार बख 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 मेरा मूटो मिठा किया अभी टेरा बीट पर क्यों क्यों इसलिए कि शहर की जिस कंपणी में तू काम करना चाहता था न वहां से तेरा इंटर्व्यू लेटर आ गया है कल तुझे उन लोगने बुलवाया है कल के कल इसका मतलब मुझे आज शाम की गड़ी से निकलना पड़ेगा हाँ निकलना तो तुझे शाम कोई पड़ेगा चोटी क्या है बैग में दो जोड़ी कपड़े डालके रखना मैं गोपाल को बेजूँगा उसके हाथ बिजवा देना ओके बस जब देखो तुम्हें तो काम ह बताना आता है पर क्यों करूं मैं तुम्हारा काम अच्छा मेरे लिए वहां से क्या लाओगे अगर मुझे नौकरी मिल गई तो जो तू मांगे की बोलाके दूंगा वहां से बोल क्या चीए तुझे तुझे तुम कह रहे थे ना कि मुझे इस गर से निकलना चाहते हैं ऐस प्यादी की बात करते हो तुझे शर्म नहीं आती है तुन बेटा जल्दी कर वरना तुझे देर हो जाएगी और सुन वहां एक दुर्गा माता जी का मशूर मंदीर है इंटर्वी में जाने से पहले वहां एक जरू नारियल चड़ाना जहरे पिए खराश है कैसी कहीं जगड़ा वगड़ा करके आए हो नहीं सर कल एक छोड़ा सा एक्सिडेंट हो गया था आइसी सर्य यह मेरे सर्टिफिकेट्स और यह मेरी डिक्रीज है यह तो ठीक है लेकिन साथ में सिफारिश किसके लिए क्या है सिफारिश हाँ सिफारिश सर मेरे पास किसी की सिफारिश नहीं है अच्छा पैसे कितने हैं तुम्हारे पास चीए देखो भए मैं ठहरा सीधा आद गुमा पिरा के बात करने कि सकता है तुम्हें नौकरी देखर मुझे क्या फायदा होगा हाँ इस कुछ्ची पर बैठ कर कल को तुम भी तो लाखों कमाऊगे सर में उत्रा ही कमाऊगा जितनी मेरी तंखा होगी तंखा तो तुम्हें तब मिलेगी जब मैं तुम्हें नौकरी दूँगा ना सिफारिश है ना पैसे हैं और तुम कोई बात नहीं है कर में कोई बहन है तुम्हारी हार रामजादे अगर बार दस बेरोजगार लड़के नहीं बैठे होते जिन मेंसे एक को नौकरी देगा तू तो इसी वक्त तेरा तमाशा बना देता तूने ये कुर्सी अपनी बेहन की दलाली करके हासिल की होगी लेकिन हम करीब लोग ऐसी कुर्सी पर थुकते हैं समझा कर दो कल से काम पर आजाना है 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 रान होने की ज़रूद नहीं मैं तो तुम्हें सिर्फ आवार रहा था आम सॉरी अजय मैंने तुम्हें कुछ कड़वी बाते कही ये सिफारिश ये रिश्वत बहुत छोटी बाते ऐसी जगाओं को पाने के लिए लोग तो अपनी भेनों मा ने कहा था मंदिर ज़रूर जा क्याना तेरा लाख लाख शुक्रह मा कि तुने मुझे ये नौकरी दिलाई मा ने कहा था कि इंटर्व्यू पर जाने से पहले आपके दर्शन ज़रूर करूं मगर भूल गया अब याची ये नारियल आया हूं हुँआ हुँआ है पंपृष रूट, तै पंपृष ये ये वह भी आपकरो क्रोष आपकरो, पंपृष ये वख़ग्नधर यिवा प्रोफ यो आपकरो यहारा है ज़़द क्या बहुँए हाए कि अ एछ ऑ्छट कि चयो एप चल। हुआ टषिए बोह सकार!!! कि औहाएद राँ राएद फवाद राएद राएद छें राएद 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 रही Dec और संध 예 devil ओने कुछ नहीं किया मैं कुछ नहीं जानता से मैं कि इस जगगों कपहते हूं सरॉं किस जगह की बात कर रहे हैं मैं कुछ नहीं है पैचे स्थाइए शाले इस अधाई गाव कर दो जाए को जाता है अकट सिवार के चुगा कि पार के चुगा उपके जानता अधाई एक पार कि आप तो साथी एप उनके नमणदा अधा थाइए तो जोड़ा तो जोड़ा गोजे देकित बना निचाता है लाई ये लाज इसा अर ला अ बाई इस अ हुआ रह बाई इस virtually हुआउँद बाल हुआट नच्ट ऑम इंटिफा अगर आरम इसको इंटिफारी करोपड़ना चाहते हैं हम इसको इंटिफार और ना ज़ाँ जार्टार प्लीस टोड़ मैंन पोलिस सेशन, देशी ने हमारे लिए बहुत जरूरी है। लेकिन एक डॉक्टर होने के नाते अपने पेशन की जिंदगी बचाना मेरे लिए बहुत जरूरी है। देखो देखो इन तीन लड़कियों को वो वो लड़की कोमा में है। और यह दूसरी अपनी जिंदगी के लिए लड़ रही है। और यह यह ऐसी हालत में नहीं है कि आपके किसी सवाल का जवाब दे सके। दॉक्टर मैं किसी किसम की कोई सवालाग नहीं पूछना चाहता हूं। सिर्फ इन्हें इसकी शकल दिखानी है। दॉक्टर प्लीज सवाल की कोशिश कीजिए। हमें इसकल कोड में लेगाना है। ओके। थैंक्य दॉक्टर। मिशीतल, मिशीतल, शीतल इस लड़के के दरफ देखो और बताओ क्या यही वो लड़का है जिस्ते तुमारा बालातकार किया था। शीतल, देखो इसे, पेचारो इसे, पेचारो, दलना मत, बताओ, हमें बताओ, शीतल आगे खोलो। प्लीज, प्लीज आप बाहर जाए, प्लीज, बस दॉक्टर, बस, सिर्फ एक बार। और क्या जानना चाहते हैं आप, जिस लड़के की सूरत देखते ही, यह लड़कातने लगी है, पागलों की तरह रोने लगी है, इसका क्या मतलब निकालते हैं आप। नहीं, डॉक्टर, मैं इर्दोष हूँ, डॉक्टर, प्लीज, प्लीज, महन, मेरी तरफ देखिये, और पैचानने की कोशिश कीजिए मुझे, इन्हें बदाईए कि मैं बिल्कुल निर्दोष हूँ अब आडेंटिफिकेशन भी कोई सुभत नहीं है, लेच लो सेब, नहीं, डॉक्टर, मैं बिल्कुल निर्दोष हूँ, मैं उर्दोष हूँ, मैं इस बात का विश्वात कीजिए, मुझे एक वोका दीजिए, उस लड़की से बात करनेगा, मैं सामिस कर दूगा कि मैं वो कब छूट रहा है, ऐसे आदमी को तो सबके सामने जोली मार देनी चाहिए, अरे ऐसे बेटे का पता लगाने की जरूरत ही क्या है, इस उम्र में बाग को मुझ दिखाने लाइक ही नहीं चोड़ा है, सच कहते हो दीनु का का, अगर मेरा बेटा होता तो गला घोट कर मार दे उसे सिंजा कर उसका पज़ा तो लगा है, अरे अब जल्दी नहीं छूटने वाला वो पारवती बहुत लंबी लगी है उसे, जल्दी नहीं निकलेगा, छोटी या कि वो दर्वादा भी बन कर दी, दक्षा, वही सच पुछो, तो दुख भी होता है उस बेचारे के लिए, तीन-तीन मासूम लड़कियों की जिंदगी उसने बरबाद किये है, इनसाफ से तो उसे सदा होनी ही चाहिए, लेकिन उसकी हिम्मत तो देखो, जिसके घर में ऐसी जवान बहनों, उसे कम से कम ऐसी नीच हरकत करते हुए शरम आनी चाहिए, हाँ हाँ शरम आनी चाहिए, आज़ to आनी चाहिए, हाँ हो वाँ हुए, हाँ हाँ हो आना आनी चाह्रों आनी चाहिए! सावे, लड़कों कॉलेज के बाप दाला किरी करता है हम, चला अचर क्या देखता रिख, क्या देखता तो है मेर को देखता है किस से किस तरह बात की जाती हैं ये तक आप नहीं जानते हैं किस तरह से बात करते हैं आप शरीप और इद्दार लोगों से अच्छा हुआ आप आगे देखिए मैं एक स्कूल मास्टर हूँ बच्चों को अच्छी शिक्षा देदा मेरा फर्स बनता है और आप लोग जो मेरे बच्चे पर लगा रहे हैं न वो बेबुनियादी है जूटा है कि साले खुद बेटी का धंदा करता है और अच्छी शिक्षा देन के बाद करता है कि देखिए आप हमें इस तरह जलिन ना करें आप अपने अजय को अच्छी तरह जानते हैं ना जानता हूँ तेरी कम के अथ इस पेक्टर मैरे घर वालों को छोड़ दे चोड़ दूगा कोट गेप हैसले की बात इस लड़के ने और इसके दोस्त साथियों ने मिलकर किया और इस बात को सावित करने के लिए मेरा सबसे पहला गवा है इंस्पेक्टर विजे शर्मा इंस्पेक्टर विजे जब आप मुल्जुम को लेकर अस्पिताल पहुंचे तो वहां क्या हुआ सार मलतकार की शिकार शीतल डोगरा मुल्जुम को देखती पागलों की तरह चलाने लगी उससे देखकर इतनी घबरा गई कि रोने लगी चलाने लगी जद्जहाब वह पहचान नहीं पाई मुझे और उसने ये नहीं का कि मैं ही वो लड़का हूँ ठीक है उसने ये नहीं का मगर क्या वो लड़की तुम्हें देखकर पागलों की दरह रोने लगी यह सई है जी हां पॉइंट भी नोटेद में लॉट अब मेरा दूसरा गवाह है मिस्टर जेटली मिस्टर जेटली जिस दिन कॉलेज में यहाथसा पेश आया क्या आप वही थे जी हां मैं उस कॉलेज का क्रॉस्पॉंडेंट ऑफिसर हूँ और अक्सर काम के सिलसले में मुझे वहां जाना पड़ता है उस दिन भी मैं वहां मवजूद था तो क्या आप विशा सिधा कह सकत वहां कि आपके कॉलेज में तीनों लड़कों का बलातकार करने वाला कोई और नहीं कि यहीं लड़का है मिस्स प्रतिभाज्जेटली क्या आप अदलत को बताएंगी उस दिन क्या हुआ जज सहाब मेरी तीनों स्टूडन्स रिहासल हॉल में बैठके एक ड्रामे की रिहासल कर रही थी अचानक तभी मुझे किसी की चीख सुनाई दी यह सब कुछ जूट है जज साब यह सब लोग जूट बोल रहे है मिस्टर अजय इस औरत ने तुम्हें मंदर में देखकर शोर मचाया जिसकी वज़ा से तुम गृफतार हुए इससे पहले तुमने इस औरत को कभी देखा है इसके दो साथियों ने मिलकर बालाद कार किया है जो संगीन जुन मुल्जिम ने किया है उसके लिए कम से कम फासी की सजा होनी चाहिए नहीं जट साब मैं बिल्कुल इर्दोशू लेकिन कानून की बंदिशों ने मेरे हाथ बांध रखे हैं इसलिए तफ़ा तीन सो जेतर दाजे राते हिन के तहट ये अदालत मुल्जिम आजे को साथ साल बा मुशक्कत की सजा देती है देशिवावर मोहे शुब कर्मन से कभू ना हटूं ना डरूं पहरी सो जब जाए लड़ूं दिश्चय कर अपनी चीत करूं हाए थाए थाए थाथ दॉड़ूं दॉड़ पंद कर लो लॉड़ूंग दॉड़ू अपका अगर मेरा इरादा गलत होता तो दर्वादर लॉक मैं करता देखो तुम जानती हो मैं वह एड़ीटर बड़ा सक्ट क्योंकि मेरा बॉस है मिस्टर वक्त टाइम से चलना चाहिए जानती हो तुम्हारी नौकरी जाने वाली है या बैटो तुम्हें मालू है कि बॉंबे टाइ तुम्हारी सिफारिश करूंगा थैंकि सव जिरी जी जल्दी बात कीगे ने ने अभी इसके टाइम नहीं फिक्स वा नो नो ओहो इस बार मैं तुम्हारी मदद करूंगा येस फाइल ये उस लड़के की फाइल है जिसको बलातकार के जुन में साथ साल की सजा हुई लेकिन इसके अच्छे चाल चलन की वज़े से कल ये रिया हो रहा है देखू कि सब्सक्रां ये ढुकिन लड़का आखिर तकी यही कहता राए कि वो निर्दोश निर्दोश है रीकर्ट के मुताबिक बलातकास तीन लोगों ने मिलこん किया लेकिन लड़के ने अपने दोनों का नाम बस।ाया अब बहार आते ही लड़का Сासियों से मिलने की कोशिश का पता लगा कर ये साबित कर दो कि रेप के बाकी तो मुझरिम वो थे तो मेरे ख्याल में बहुत बड़ी खबर बन सकती है हां सर बनती तो है लेकिन अगर हम ये मान के चलें कि ये लड़का सच मुझ निर्दोश है तो मेरी सारी मैंनत पर पानी फिर जाएगा ना अगर ये लड़का निर्दोश नहीं था तो इससे मिलने को जरूर आएंगे इसलिए अगर हम लड़के पे नज़र रखे तो हम कौसली गुनेगारों का पता लग सकता है क्या सोच रहे हो नहीं सर मैं सोच रही थी कि कभी तो मोट दिन आएगा जब कोई लड़का मेरा पीछा करेग बाहर कुछ नहीं बदला है दुनिया आज भी वैसी है जैसे तुम चार साल पहले छोड़कर आए थे मगर इन चार सालों ने मुझे तो बदल दिया है जेलर साहब मेरे नाम के साथ एक और लफ्ज छुड़ गया है मुझरिम अधर फिर भी मैं तुम्हें तुबारा मिलना साहब बिल्कु पसंद नहीं करूंगा कम से कम इस जेल में तो हरकिस नहीं फिक्रमत कीजिये जेलर साहब अब मैं इस जेल के अंदर दुबारा नहीं हूँगा कम से कम पेगुनापन करतो हरकिस नहीं करता नहीं हूँगा करता है कि आईला ये स्कॉर्ट आदा मीटर भी नहीं होगा रे रेपोर्टिया आदा मीटर तो जुरूर होगा क्या बात कर रहा है पचास रुपे की लगी चल लगी अ बुरा नहीं मानना मेरे को तुम्हारी स्कॉर्ट का माप लेना ही होगा इसके कोई जरूरत नहीं कि अरे चल निकाल अरे क्यों बे फिरो बनते हो रा चलती वी लड़कियों के स्कॉर्टों के नाप लेते हो मैं तुम दोनों को कानून का नाप बताता हूँ कि अचा हूँ अच्छा हो और या अजय के नाम है तुम्हारा अजय कहां जा रहे हो अपने घर कहां है तुम्हारा जवाहर नगर जवाहर नगर जैवारनगर तो मेरा ही एलाका है, इस से पहले तो तुम्रे कभी नी देखा? जि मैं 4 साल बात कर जा रहा हूं। क्यों, 4 साल कहाँ थे? मैं जेल में था क्या, मुझे सुनाइद नहीं दिया, क्या बोले तुम? मैंने कहा न मैं जेल में था किस जुर्म में अंदर गए थे क्या पूछ रहा हूँ मैं किस जुर्म में अंदर गए थे तुम रेप केस में अच्छा बलादकार बहुत बड़ा काम किया है तुमने मुझे मुझरिमों से सख्त नफरत है खास तौर पर मास्रूम लड़कियों की इस्जत तूटने वालों से मेरे इलाके में रहते हैं इसलिए एक सला दे रहा हूँ मुझे से बचके रहना फिर दुबारा किसी केस में पकड़े गए तो ये तुम्हारे हाथ पौँ है ना तोड़के रख दूँगा तो तो नाने गवाए़े तो ये जवाए़े आजे तो ये जिए और तो ये ज़िए एक चोटे तिरी मत कैसे में इस घर में कड़ने बाबुजी का तेरा और अब रिश्टा खत्मा चुका है हमारे लिए तू मर चुका है और तेरे लिए हम समझा ये कैसी बात कर रहे है आप चार साल बाद बेटा घर लोटा है और आप देश के लिए कोई जंग जीत के नहीं आए जो मैं इसका स्वागत करूं इसने मेरा तुम्हारा अपती बेहन का सब का मुं काला कर दिया है देख देख इसे तेरे कारण इसका घर से बाहर निकलना बंद हो गया है लोग ताने मा क्या क्या सबने देखते रहते है कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि कौन हो भाई तुम अरे क्या चाहिए जी यहां मेरे मेरा मतलब में चोहान साब रहते थे कौन चोहान साब जी वो वो अच्छा कहीं तुम उस स्कूल मास्टर की बात तो नहीं कर रहे हो जी हां जी हां मैं उन्हीं की बात कर रहा हूं कहां है वो उन्हें मरे हुए तो चार साल हो गये यही यही पेटी उन बेचारों के साथ तो बहुत बुरा से लुक किया इन लोगोंने, घर का भाड़ा कहां से चुकाते, घर से निकाल दिया मकान मालिक ने, आठ दस दिन तो यहीं पड़े रहे बेचारे सड़क के किनारे, और फिर एक दिन किसी शराबी ने उस लड़की की इज़त प अच्छा अच्छा तुम ही हो वो जिसकी वज़े से सारा परिवार तिंकी की तरह विखर गया अरे इतनी ही प्यास लगी थी तो किसी बाजार में जाके बुझा लेता मासूम लड़कियों की इज़र पर हाट डालने की क्या सवर रहत थी चल दफा हो जा यहां से मादा की कि अग्या देखो बेटा तुम्हारे डैटी तुम्हारे लिए क्या लाए है कब तुम कब तुम अपनी गहरी नीन से जागोगी बेटा कब तुम अपने डैटी से बात करोगी कर तुम्हारा मुझरिम सजा काटकर बाहर आ चुका है बेटी लेखिन जो सजा उसने काटी है वो बहुत कम है मैं तुम से वादा करता हूँ कि जब तक वो इस धरती पर है मैं हर पल उसके किये की सजा उसे देता रहूँगा लेखिन जो बहुत करता है लेखिन जो उसे देता है लेखिन जो प्रवदार्ण जो बहुत करता है प्रवदार्ण विए यह अज वगर क्वल करता है क्वल करता है तो तो पुल आसना कर दोंड़ झामाफर उनमा झाला करो test कि अ neUP लुट यह रीव, झामाफर शीय लुटा रना? कि पार उनमाफर कि अगर तुम्हें से भी अवास निकाली तो चाल से मार तूगा वो यहीं कहीं होना चाहिए बिल्कुल लेकिन उसे दूनना आसान नहीं होगा मेरे ख्याल से हम लोग यहां से निकल पड़े आखिर गया कहा है कि कुट्य पूलिस रालों को देखके क्यों भूगते हैं सामने खड़ा है ना उसी से क्यों नहीं पूछ लेते चलो चलो हम कर लू अधर देखेंग के घुट्यू यहीं हो बादाती है कर दोल्य कर चलो बादान जो भीच लगए लुट्यू कर दोल्य कर दोल्य कर तो पारो आपुछों कि जा रहे हैं तुम बेटी तुमार, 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 तुमा माम तो उस तिन इंटर्व्यू की बाद मंदिर गया था देवी मा के दर्शन करने बस महीं बस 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 बेटा मैं सब चानती हूं कुछ कहने के जरुवत नहीं तुम मंदिर गया था देवी की पूझा करने के लिए और देवी मा ने तुझे चुन लिया उन लोगों को सजा देने के लिए जो औरत को औरत नहीं समझते उन्हें पर जुल्म करते हैं अत्याचार करते हैं उतका बड़ात करते हैं तेरे पिता जी लोगों की ताने बर्दास ने कर सके और करने वह कैसे जो बेटा उनकी जान था जिस पर उन्हें गारू था उसी के बारे में लोग इतनी गंदिया और गिरी हुई बात ने करें उन्होंने जान देर दे ते जानता है मैं क्यों जी रही हूँ एक दिन तू लॉट करकर आएगा और उन शायतानों को सदा दे गा जो हमारी बर्बादीकी जिम्मेदार है अपने बाप के नाम माँ की को और और अपनी माथह भी लागे कलंग को धुएगा मैं तुझ्से वादा करता हूू माँ हमारी बर्बादी के जिम्देदार दुनिया के किसी भी कोने में चुपे हूँ मैं उन्हें ठूट कर सजा दूँगा इस दुनिया और समाज के सामने अपने आपको बेगुना साबित करूँगा मैं अची मैं आज के बाद तेरा मुझ देखूंगी जिस दिस मां चोटी का है चोटी बताती हूँ डॉक्टर साब मेरी बहन है यहां पर चोटी चोटी कौन चोटी रूपा चोहां नाम है उसका रूपा रूपा तुमारी बहन है मगर उसका भाई तो हां डॉक्टर साब रूपा का भाई मैं नहीं अजय यह चार साल से जापन नहीं था ना तो इसकी जगे भाई का फर्ज मैं निभारा था कब आया तुम कल कैसा है चोटी को क्या हुआ आजा खुद अपनी आखों से देख ले आ कि अग्या है यह तुम लोगों को पत्धा है मेरी शादी होने वाली है मैंने अपने शादी की काट सब को बाट दिये बस एक तुम्लों को इदेना भूल गई देखों तुम लोग भूलना नहीं आए जरूर आना तुम लग आओगे ना लो तुम भी लो तुम भी लो और त को तुम रख जरूर आना हां बहुत मज़ाएगा मेरे भईया रफ बड़ी धुम्दा से मेरी शादी करने वाले हैं उचांती वो शहर गये हैं मेरे लिए शादी का जोड़ा लाएंगे मेंदी की पैकेट लाएंगे और यह सारी चुड़िया भी लाएंगे यहां पर यहां प मेरे भाएं बहुत रोते हैं मेरे भईया वह कätते थे कि मैं तीश सादी मीं बहुत रोंगा यह लो मेरी शादी कात्ष देखो तुम्हे जरूर आना पड़ेगा अगे अगि मेरे भईया रोय तो उन्हारोने मत देना चुटी, चुटी मैं मत चुओ मुझे, मुझे सरस मेरे भेया चुँ सके, तुमने कैसे चुओ मुझे? रूपा, रूपा तुम यहां क्या कर रही हूँ? मैं अपनी शादी की कार बाट रही थी रूपा, अपनी शादी के कार को खुद थोड़ी बाटता है लाओ मुझे दे दो, मैं बाट दूगा और तुम चलो, तुमारा दवाई पीने का टाइम हो गया है, तुम दवाई पीलो अरे हाँ, मैं तो भूली गे थी चलो, चलो चार साल में क्या क्या हो गया? मापुची दुनिया छोड़कर चले गए महां घर से छोपड़े में पहुच गई और चोटी चोटी बागल खाने यह सब देखने के बाद तो पूजा से मिलने की हिबात ही नहीं होती पूजा के बारे में सोचने से अब कुछ नहीं होगा क्योंकि अब तुम चाहो भी तो उससे मिल नहीं सकते है हाँ अजय पूजा अब इस दुनिया में नहीं रही क्या? तुम्हारे जेल जाने के बाद उसके डैडी उसकी शादी जबरदस्ती किसी दूसरे के साथ करना चाहते थे और तुम तु जानते हो पूजा तुमसे कितना प्यार करती थी जान दे दे हराम साधे मेरा दो करोड का माल तुम लोगों ने गवा दिया कौन था वो इंस्पेक्टर जिसने इतने हिमत की? कौन था? कौन है आप? शकल से इतने ना समझ तो नहीं लगते हो तुम तुम्हारा एक आदमी हस्पताल में मरने से पहले डरो नहीं उसने सिर्फ इस जगा का पता बताया है तुम्हारा नाम नहीं बहुत खुशकिसमत हो तुम मच गए वरना यहां आने की बजाए मैं तुम्हें पुलिस स्टेशन में बुलवाता और पुलिस स्टेशन में मुजरुमों के साथ किस तरह से पेश आता हूँ मैं यह किसी मुजरिम से ही पूछ कर देखना इंस्पेक्टर साहब शायद आपको कोई गलत पैमी हुई है मैं मुजरिम नहीं बिजनसमें हूँ इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार करता हूँ कारोबार ठीक कहा तुमने मौत खरीदते हो तुम और मौत पेश्टे भी हो इंपोर्ट एक्सपोर्ट लेकिन एक बात याद रखना रमती नहीं इंस्पेक्टर चाए तुम जानते नहीं तुम किस से बात कर रहे हो बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ मैं तुम्हारे सारे खांदान को तुम्हारी माँ चमपा बाई के कोठे पर मुझरा करती थी और तुम्हारा बाप बच्चो की वाड़ी का मशूर भढ़वा था सच कड़वा लगा ना इंसान का इतना सच बोलना भी अच्छा नहीं कि इसकी जबान को रुपने के लिए उसकी सासे को बंद करना पड़े यह दमाचा मैंने तुम्हें अपनी वर्दी की क्रीज खराब करने के लिए मारा है और याद रखना ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट का धंदा जितनी जल्दी हो सके बंद कर देना क्योंके मौत के सौधागरों को ज्यादा दिन जीने की बॉलत नहीं देता मैं मरेगा मरेगा ये हरामजादा मेरे ही हातों से मां तुम मुझे इस तरह धोका नहीं दे सकती तुमने ये उस अड़के को एक दिन पहले जेल सी रिखा करवाया मैं तो महां ठीक 9 बजे पहुँच गई थी लेकिन संडे होने के कारण उसे एक दिन पहले छोड़ दिया गया अब तुम ही बताओ इसे मेरा क्या खुसूर है तुम ही बताओ मां इतने बड़े शहर में मैं उस मवाली को कहां डूंटी पिरूँगी हे मां एक बार बस एक बार मुझे इससे मिलवा दे ये मेरी रोजी रोटी का सवाल है उसके आर्टिकल में मैं तेरा भी जिक्र करूँगी आरे इतना बोज मैंने अपनी सारी जिंदगी में पहले आरे इतना बोज मैंने अपनी सारी जिंदगी में कभी नहीं उठाया सबर्टेडी हो गई और फाइल लाने के लिए मुझे मत बोलना बाई मैं और फाइले लाने के लिए नहीं बोल रहा यहां पर जितने भी पेपर उनमें से रेप केस की आर्टिकल्स गाइब है लगता तेरी जिंदगी में कोई और भी दिल्चस्पी ले है कि अधिए बड़ी जोरों की भूक लगी यह भाई पहले तो फेट पूजा करो उसके बाद मैं गल्ती से ताला लगाए बिना तुनी चला गया तुनी ताला मेरे सामने लगाया था इसका मतलब चोर हाथ साफ कर गया चोर हाथ साफ कर गया रोता क्यूं है चल अंदर चल चल वाह क्या खुश्बू है तुम लोगोंने आने में दस मेरे की जल्दी कर दी वरना मैं स्वीटीश भी बना लेती है कौन रहे हैं और तुम है तुम्हें तुम्हें हम जानि रॉमें हैं हमरे वाह चाल की लुग में शुला साल के लिए रेट केस के जुर्ण में अंदर कर सकती है मैं एक प्रेस रिपोर्टर हूँ समझें ने ने सिस्ति ऐसा ख़ज़ा मत करना है तुम तो अच्छी लड़की लगती हो वो तो मैं हूँ ही इसी लिए तो यहां आई थी इसकी मदद करने मगर यह तो हाथ पकड़ता है क्या मैं पूछ सकता हूँ कि तुम मेरी मदद क्यों करना चाहती हूँ क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुम बेगुना हो और तुमें फसाया गया है इसलिए मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ मुझे किसी के मदद की जरुरत नहीं, यह मेरी अपनी जंग है, और उसे लड़ूँगा भी मैं ही. मैं जानती हूँ कि यह तुम्हारी अपनी जंग है और तुम इसे खुद लड़ना चाहते हो. लेकिन इस जंग में अगर तुम्हारा कोई साथ देना चाहे, तो उसमें कोई बुराई तो नहीं है न? May I come in? Yes, come in. मैदम, मैं Bombay Times की रिपोर्टर हूँ और यह मेरे दो साथी हैं. बैठिए. Thank you. कहिए मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? जी, आज सी चार साल पहले आपके कॉलेज में तीन लड़कियों का रेप हुआ था, उसी के बारे में जाना चाहते हैं. हाँ, हुआ तो जरूर था, लेकिन उस वक्त मैं प्रिंसिपल नहीं थी, मिस्स जेटली थी. उनके हस्बंड मिस्स जेटली भी इस कॉलेज के कर्रिस्पॉणनेंट है? वो अब नहीं है. क्या आप उनका एड्रेस दे सकती है? I'm sorry, आज से चार साल पहले, मिस्टर और मिस्स जेटली कार एक्सिजेंट में मारे गए. मगर आप उन तीन लड़कियों का एड्रेस दे सकते हैं, जिनका रेप हुआ था? हाँ, उसमें से एक लड़की ने आत्महत्या कर ली थी और दूसरी इंस्पेक्टर की बेटी है, जो अभी भी शायद पोमा में है. हाँ, शीतल का एड्रेस मिल सकता है. Yes, मैडम. राम सिंग, इन्हें शर्मा जी की पास ले जाओ, और देखो, शीतल डोगरा का एड्रेस मिलता है, तो इन्हें दे दू. जी मैडम. आप चाहिए. Thank you. Welcome. और देखे भी जी है, आप झात्रेस खूह सकता है. I love you I love you I love you I love you आखों में बसा कर खाब तेरे मैं जूमती रहते हूँ तेरा नाम हदेली पर लिख कर मैं जूमती रहते हूँ आखों में बसा कर खाब तेरे मैं जूमता रहता हूँ तेरा नाम हदेली पर लिख कर मैं जूमता रहता हूँ I love you, I love you, I love you, I love you आखों में जूमता रहते हूँ तु जाने जिगर तु जाने जिगर तु जाने एहसाँ जहां भी रहे जिस जगा भी रहे तु मेरे पास है जुहाबत ने ऐसा किया है असर नदर आए तु ही देखो मुझे धर जब है निगाहों का जादू तेरी जहां की हबर है ना अपनी हबर पागल की तरह मैं हर दम तुझे ढूंडता रहता हूँ तेरा नाम हथेली पर लिखकर मैं चूंता रहता हूँ आँखों में बताकर हाथे मैं जूंती रहती हूँ तेरा नाम हथेली पर लिखकर मैं चूंती रहती हूँ I love you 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 जलाए है दिलने वफा के दिये मेरी जिन्देगानी है तेरे लिए समेटा है आँखों में मैंने तजे तुछुप रपी चाहे तुछुप ना सके चुम ना सके तुझे दिल के आईने में मैं देखती रहती हूँ तेरा नाम हथेली पर लिखकर मैं चूंती रहती हूँ आखों में बसा कर खाब तेरे मैं जोंता रहता हूँ तेरा नाम हथेली पर लिख कर मैं जोंता रहता हूँ I love you I love you I love you I love you को यह मुझे बचा रहा हूँ आज़े नमस्य बहन जी मेरी कंपनी बहुत सस्य दावों में बहुत अची चीज़े बनाती है जैसे अचार जैम बगेरा सॉरी मुझे कुछ नहीं खरीबना कम से कम देख तो लो शीतल शीतल तुम्हें बेर नाम कैसे पता चला कौन हो तुम यहीं दरवादिक पर बताओ या अंदर चल कर आईए अब बताओ कौन हो तुम और यहां क्यों आई हो मैं एक प्रेस रिपोर्टर हूँ और यहां सिर्फ यह बताने आई हूँ कि जो लड़का तुम्हारी वज़े से जेल गया था वो रहा हो जगा है तुम्हारी वज़े से उसकी पूरी जिंदगी बरबाद हो गई उसके पिता ने खुदकुशी कर लिए उसकी बहन पागल खाने पहुंच गया और तुमने तुमने आराम से शादी कर ली कि एक बार भी तुम्हारी आत्मा ने तुमसे ये नहीं पूछा कि तुम्हारी वज़े से एक बेगुणा लड़का गुनेगा ठहरा आए गया है लेकिन लेकिन मैं क्या कर सकती हूं कम से कम तुम उसके माथे पर लगा हुआ बदनामी का दाग तो मिटा सकती हो बस तुम्ह मेरे साथ बयान देने के लिए आना ही होगा यह रहा मेरा कार्ड ठीक तस्वजे पहुंचाना और हां कल आना जरूर वरना पर्सों के अकबार में मुझे ये कहानी एक बार फिर छापनी पड़ेगी तस्वीर के साथ चार साल की सजा काटने वाला मुझरिम अप राधी या निर्दोष अच्छी एडलाइन है अर्टिकल भी अच्छा है तांकी सार लेकिन इसे अकबार में मैं च्छापूंगा नहीं क्यों इसलिए कि तुम्हें ऐसी मन गड़न कहानी लिखकर लाई हो जिसकी सच्चाई सिर् आप ये खबर एक पार चापके तो देखिए दूद का दूद और पानी का पानी अपने आप हो जाएगा तुम्हें के ये भैंसो का तबेला लगता है जो दूद और पानी की बाते करने लेगी देखिए सर आपने एक इस मुझे सौपा था और जब मैं इस केस की वहराई त पास जाके आर्टिकल चुपाओगी क्या करूं मजबूरी है देखो ये बड़ी गलस बात है तुम मेरी यह काम करती हो अपना और मेरा बेकार वक्त बरबाद मत कीजिए साफ साफ बताईए कि आप आप आटिकल चापने वाले के नहीं आप शायद रिट्व को मिलने आई हैं लेकिन रिट्व तो घर पे हैंनी मैं आप से मिलने आई हूँ मुझसे जी मेरे नाम शीदल है मैंने पहली बार आपको हॉस्पिटल में देखा था पुलीस लाई थी आपको पैचानने के लिए तो वो आप थी जिन्होंने मुझे पै करीब पांच दिनों बाद मुझे पूरी तरह हुशाया और मैंने अपने पिताजी को सारी सच्चाए बता दी मेरे पिताजी ने मेरी शादी तैक कर दी थी एक दिन में प्रिंसिपल से भी मिलने गई इसकी बात को रहे हो तुम माडम आपने जिस लड़के को पैचाना है व मगर आप बोले की इमत की है लेकिन आपने जिस लड़के को पैचाना है व कीस मैं जानती हूं शीदर किया हाँ क्योंकि एक मा और एक बाद मजबूर थे किसी को भी पैचानने के लिए अब यह मैं फैसला भी नहीं कर पाई थी किसमत ने उस लड़के को मेरे सामने खड़ा कर दिया और मैंने कह दिया कि यह वो जो कि इस तरह तुम मझबूर थे अपने पीता के मज़़ा से उसी तरह मैं भी मझबूर थी अपनी बेटी से अगर मैं ऐसा नहीं करती तो वह मेरे बेटी की हस्ती खेलती जिंदगे में आग लगा देते बेटी भाहिया मैं चाहती हूँ कि आपकी माथी पर लगा ये बद्दामी का दाग धुल जाया बगर मैं इसमें आपकी कोई मदद नहीं कर सकती सोच यह किया होगा मेरे इजचत का मेरे खांदान का आज उस रिपर्टर ईतोंने मुझे पहचान लिया ऐा उसे मेरी सारी सच्चाई का पuzzा चल चुका है उस्ने मुझे कहा है कि कल जैच के सामने मैंने तुम्हारे बे-गुनाईी का बयाहान नहीं दिया तो अपने अकबार में मेरी सारी कहानी फिर से छाप देगे ये मेरी बेती है मेरी पती की दिल की धड़कर और उस बलादकार की निशानी जिसे वो अपनी बच्ची समझ के बहुत प्यार करते हैं और जब उन्हें ये पता चलेगा कि वो उसकी बाप नहीं है तो क्या पीदी की उन पर क्या होगा इस बच्ची की भविशी का तो या मेरी पास ये थोड़ा कुछ है जो मैं आपको दे सकती हूँ आप भी मुझे इस बर्नावी से बचा सकते हैं मनमने की सिमा, मेरी पास और कोई चारा नहीं रो मत बहन, तुमने मुझे भाईया कहा ना, तो तुम मेरी बहन जैसी हुई मैं अपनी एक बहन तो खो चुगा हूँ, दूसरी नहीं खोना चाहता तुम्हारे पताजी ने तुम्हे खामुश कराकर बिलकुल सही किया जो कुछ आपने मेरी लिए किया, मैं इसका बदला तो नहीं चुका सकती, लेकिन हाँ, उसके बदले उन गुनेगारों के बारे में सब कुछ बता सकती हूँ, मैं मैं सब कुछ जानती हूं लोगों के बारे में जो सम्मान जो प्यार आप सभी ने मुझे दिया है उसके लिए मैं आप सभी माता हूं बहनों और भाईयों का आभारी और आप सभी से मैं कहना चाहता हूं आपकी सोई चेतना को जगाना चाहता हूँ आपको आप इस से मिलाना चाहता हूं दैययर अफो मैं नारी वर्ष आया और चला गया क्या हुआ कहा है नारी वही है जहां पहले वो थी कि ये तो सरकार और नेताओं के एक चाल थी कि हमारी भोली-भाली माता और बहनों को फुसला कर उनका वोट आशिल करने की मैं यह नहीं कहता कि सरकार नारियों के बारे में सोचती नहीं है थे मगर करती कुछ नहीं करती कुछ नहीं यह देखिया यह क्या साल पहले घटना घटी थी तीन मासुम लड़कियों की इज़त को डसा था इस नाग ने चार साल की सजा काटकर जेल से बाहर आ गया मैं अब माताओं से बहनों से पूछना चाहता हूं कि चार साल जेल में रहने के बाद क्या ये नाग डसना छोड़ देगा नहीं ये और नजाने ऐसे कितने साथ हमारे देश में घूम रहे हमारी बेहनों की जड़ डस रहे हमें इंका सर पुचलना होगा महत्मा गांधी ने कहा था मैं उसे दिन इस देश को आज़ाद समझूंगा जब इस देश की नारी आधी रात को बारा बजे घर से बाहर निकल सकेगी यहां तो पुरुष सुरक्षित नहीं है पुरुष यहां तो दिन में नेताओं को मंतियों को पांच-पांच कमांड उसके साथ बुलेट प्रुफ कार में घूमना पड़ता है बड़े शर्म की बात है जो फुरुष नहीं है नारी सुरक्षा क्या करेंगे नहीं चाहिए नहीं चाहिए मुझे ऐसे कायरों का साथ है इसे गुंडों का साथ पूंजी पद्यों का साहिए इसे मेरी मातां और बहनों का साथ चाहिए मैं पूरी दुनिया को बता देना चाहता हूं कि इस देश की नारी सरकार बना भी सकती है और सरकार गिरा भी सकती है हमारे देश में एक पुरुष्टे मुकाबले साथ नारियां हैं और इसलिए यह जंग मैं आपके प्यार से और आपके आशिरवाद से लड़ना चाहता हूं और मुझे इस बात के यकीन है कि यह जंग मैं जीत कर दिखाऊंगा हालो गारी निकल चुकी है ओके जरी निक अचल्ची ए जरी निक अचल्ची झाल झाल झाल, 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 झाल! झाल, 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 झा ने ने आप बेफिकर रही है दन्यवार मगर आपको इतना बेफिकर नहीं रहना चाहिए बावा साहब अरे आये आये इंस्पेक्टर साहब आये कुछ पता चला अभी तक तो नहीं मैं आप से कुछ पूछने आया हो पूछे आप पर हमला करने वाला शक्स मेरा मतलब है आपको किसी पर शक है आपकी कोई परसनल या पॉलिटिकल दुश्मनी मेरा कोई दुश्मन नहीं बावा साहब ये बात तो इतने कॉन्फिडेंस से वही कह सकता है जो ये जानता हो के उस मुझे कोई दुश्मन नहीं है बावा साहब अभी आपका कोई दुश्मन नहीं है लेकिन जरा आप अपनी पिछली जिंदगी में जहांकर देखिए हो सकता है कि कोई पुराना दुश्मन तरह याद कीजिए अजिक क्या याद करो इंस्पेक्टर साहाब मैं तो एक समास से वाखों मेरी जिंदगी खुली किताब है लिखार मेरत अपनी जिंदगी के बारे में उतना ही जानता हूं जितना की लोग कुछ भी दबा च्षिपा नहीं है मेरा बहुत खुबसूरत फूल हैं हाँ ये सब फूल उन लोगों ने भेजे हैं जो मेरी जिन्दगी से बहुत प्यार करते हैं मगर एक शखस ऐसा भी है जो आपकी जिन्दगी से बहुत नफरत करता है इस बार तो उसका सबसे ज्याद कीजेगा लगता है यह बागी चाने वाला आपको सबसे ज्यादा प्यार करता है कि आज मुझे विश्वास हो गया कि मैं इलेक्शन में हार ही नहीं सकता देखा लोगों को कितनी चिंता है मेरी कितना ख्याल रखते हैं मेरा, यह उसी का तो सुबूत है जाब आपका टेलीफन है हलो बाबा, अच्छा हुआ गोली लगी नहीं कहीं लग जाती न, तो मैं उस साले के अरे नहीं, नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, पहले जैसा हटा कटा लेकिन बाबा, यह हुआ कैसे? मैं पब्लिक मिटिंग से लोट रहा था कि अचानक ठीक गाड़ी के सामने रोड पर एक गुठा खड़ा हो गया और साले ने धना धन गोलिया चलाने शुरू कर दी इसमत अच्छी थी कि मैं पच गया अगर पता चल जाए कि वो कौन था, तो साले को काट के रख देंगे नए, पता ही तो नहीं चला बाबा, तुम्हें क्या लगता है? कौन हो सकता है? खुलों के साथ इसने ये भीजा है ये हरां साथा बाबा मैं निकता हूँ शहर मसाला चाहा भी हो काट ढून कर मारूं का ऐसे रिलाक्स बेका, रिलाक्स अर बैट्टो यार मेरे बाद तु सुन कम सकम बैट बैट्टो, मेरे बाद सुन ठीक तरह से देख मैं यकिन के साथ कह सकता हूँ कि मुझ पर हमला करने वाला ये नहीं है यह अकबार भीजाए उसने, क्या मतलब इसका, मैं कहता हूँ यही आद्मी है यही यह नहीं है, यह हमला करने वाले की एक चाहर है ताकि हमारा शक इस पर जाए और हमला वर चैन की सास ले और यह कैसे कर सकता है, एक तो इस इस बात का पता नहीं कि रेप किस नहीं किया, और दूसरी बात, इसमें इतने हिम्मत नहीं कि मुझे पर हमला भी करें और यह कटिंग भेज कर मुझे ओपन चैलेंज दे दे, और चार साल पहले यह था भी क्या, एक मामली सा लड़का और सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे पर हमला करने वाले एक गुढ़ा था, नजरें भी कमजोर थी उसकी, एक गोली निशाने पर नहीं लगी फिर तुम्हें अकबार कौन बेज सकता है, और चार साल के बाद एक आर्टिकल भी तो चपा है, उस साल के को लेकर ठीका, ज्यादा टेंशन मत लो, मुझ पर छोड़ दो, बाबा, मैं सब समाल लूगा, तुम फिकर मत करो, कर दिया ठाक, मरिया बाबा, ले लिया बदला, मैं तो समझती थी कि मैं बहुत बहादर इंसान के साथ हूँ, जो एक ही गोली में काम तमाम कर देगा, वगर तुम, तुम्हारी तो हालत खराब हो गई, एक भी गोली निशाने पर नहीं लगी, तुमसे अच्छा निशाना तो मैं लगा सकती थी, अगर उसे मारना होता न, तो गोली उसके आस पास नहीं, सीथी उसके सर में लगती, लेकिन मरने से पहले उसे मालूम होना चाहिए, कि उसे नाकत का अंदाजा नहीं है, इसके सामने बड़ी-बड़ी बंदू के बेकार हैं, एक तरफ ये, एक तरफ बंदू. सिस्टर, ये रही तुमारी बंदू, और ये इसकी गोली. बस हो गया, ये ब्रादर सुम्हें इतना पसीना क्यों छूट रहा है, नहीं, ये सब मुझसे देखा नहीं जाता न, मगर सिस्टर, आज तुमने मुझे ऊपर भेजने का पूरा प्रोग्राम बना लिया था, तुम्हारा इलजाम ठीक है, मगर हमें ये तो पता चला, कि अस पास पास ही है, अच्छा सिस्टर, रात बहुत हो गई है, अब आप सो जाईए, आज मुझे नीन नहीं आएगी, क्यों, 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 नानी के घर के जिस तरह टुकडे हुए हैं, वो मेरे सपने में जरूर आएंगे, देखो, जो होना था, वो तो हो गया, अब उ अच्छी आएगी, सपना भी अच्छा आएगी, हाँ, हाँ, हाँ हो जो होगी, हाँ, हाँ आया दिल कर लुँ नेरा बचना जरा नजाने इक निकाह में क्या ले गया कोई मेरी तो उसेगी छरा ले गया कोई नजाने इक निकाह में क्या ले गया कोई आया पिखाना आया एक बनो तेरा मज़ नज़ना नजाने एक निगाह में क्या ले गया कोई मेरी तो जिन्दगी चुरा ले गया कोई नजाने एक निगाह में क्या ले गया कोई अब कैसे चैन आए बताए निगाह या अब दिल पे एक्तियार है ना खुद पे एक्तियार ना लग हिले ना सीने में हर चल कहीं हुई दिल हार आए और खबर भी नहीं हुई चुकी से हम अपना बना ले गया कोई मेरी तो जिंदगी चुरा ले गया कोई नजाने एक निगाह में क्या ले गया कोई यह ले चुकी से कcción्ई के लाओ बल्गो की स्टी राऑ्ड़ कोई on दो रखी जजाने वच्चिस से गिररन में वह म Looking a much more चुरा आप के लाशनende में में भीड़ tav तो पीड़ रह एक्तियार जो श्जामने में पिर एकी प्यारता है ये मेरे खुदी ये मस निगाहों की तेरी चांद रखते कहीं है पांद तो पढ़ते कहीं है पांद ये हाले दिल हुआ है तेरी आशिकी के बाद हमको तो अब हमारा पता भी नहीं है या हमको तो अब हमारा पता भी नहीं है या सासों में अपनी हमको छुपा ले गया कोई मेरी तो सिज़गी चुरा ले गया कोई न जाने एक निगाह में क्या ले गया कोई मेरी तो सिज़गी चुरा ले गया कोई न जाने एक निगाह में क्या ले गया कोई आया दिखो लब आया दिखा लुटे रा बचना से रा आया दिखो लब आया दिखा लुटे रा बचना से रा क्या काम है क्यों मुलाया मुझे यहां बास यू ही तुम्हें देखे हुए बहुत दिन हो गए ना इसलिए दिल चाहरा था तुमसे मिल्यों को यह बताओ क्या प्यों कुछ नहीं काम क्या है तो ना एक कल आप अपने पतीटे साथ में पाल जा रही है जाओ जरूर जाओ बहुत अच्छा मौसम है वहां का लगे हातों मेरा एक काम दियो जाए डालिंग एक छोटा सा पैकेट है जिसे तुम्हें अपने साथ लेकर जाना हो इस पार मुझसे यह नहीं होगा अरे ज्यादा नहीं हैं सिर्फ दो किलो ड्रग्स हैं और तुम तो जानती हूँ एक घंटे के अंदर मैं तुम्हारे तो सो वीडियो के असिट्स मार्केट में डाचा आफि कब तक तुम मुझे ब्लैकमेल कते रहोगे मैं कुई नहीं एक जज की पत्नी हूँ जयाने मन, इसकी लिए तो ये काम मैं तुम्हelles के दे रहाए हूँ जयत साफ के साथ जाओगे तो किसी को तुम परशकी नहीं होगा नहीं कोई तुम्हें चाहकर है ने जाओ नहीं देखो, बंदामी सिर्फ तुम्हारी नहीं होगी, तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे पूरे परिवार की, तुम्हारे पूरे घरानी की बंदामी होगी ले जाओ से सुनिए मैं आपके कुछ मदद कर सकती हूँ? करो तो अच्छा है, भगवान तुम्हारा भड़ा करेगा आराम से उठाना कहीं लगना जाए आराम उठाओ एक जोड़, उठाओ, शाबाज, उठाओ उठाओ तर आराम से चड़ना के गिर जाओ, भगवास शाबाज, शाबाज, फिचाओ, फिचाओ फिचाओ आज तुम नहीं होती तो अच्छा नहीं पाता फिचाओ मुझे घर जाता है मैं कहती हूँ, मुझे घर जाने दो बगवान के लिए मुझे छोड़ दो मुझे घर जाने मुझे घर जाता है मुची का जाने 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 जुली, टाइम बहुत हो गया, मैं घर चलती हूँ, अच्छा बाई कुली, बहुत हो कि लिवण alaychanging iskt कि अच्छा राई किativesो हो अच्छा प्राई कि लिवशत हो कि जक जञे हूज जचेत चुछ झांचिए करा विर ऑन के खठ हूं हुआ जए कि सबसा हुआ कि जई जए आटी कि एंप झाल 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 तुम यह कहना चाह रही हो ना आप अपनी आप को गदा कहलवारें मैं तो यह कहना चाहती हूं कि आप मेरे सबसे मजबूत भाई हैं समझ रहा हूं तुम्हारे बिस्तर भीज गया है अब क्यों चाह सोजाओ वाह क्या बिस्तर है क्या घर है अजय तुम्हें नहीं लगता कि मैं जुन्या की सबसे मंगल सूत्र और जानते हूं इसे कहां पहनते हैं अच्छा छोड़ों इंट्रेसिंग बात करते हैं यह बताओ तुमने कभी किसी लड़की के होटों को चुमा है रितु बाते बन करो और प्लीस हो जाओ ओके जो हुकम गुनाइट डार प्लुक यह यह लेक على षरन ऐसा पल पिर हो ना हो ना रहू मैं, ना रहे कि कली कल पिर हो ना हो मुझे तुम से मुहापत है मगर मैं कह नहीं सकता करो तो क्या करो बोले बिना भी रहे नहीं सकता मुझे तुम से मुहापत है मगर मैं कह नहीं सकता कहदो कहदो तिल की बाते ऐसा पल पिर हो ना हो ना रहू मैं, ना रहे कि कली कल पिर हो ना हो मसा दिरे सागरी मगरी सागरी सानी तुम्हें तनहाई में सोचों तुम्हें तनहाई में सोचों तू सिजाती है तुम्हारे सामने आकर नजर क्यों छुख सिजाती है तुम्हारे दिल की हर हालत हमारा दिल समझता है मुहाबत करने वालों की हर मुश्किल समझता है ये हर मुश्किल समझता है गुजरती क्या है चाहत में ये दिल कुछ कहे नहीं सकता मुझे तुमसे मुहाबत है मगर मैं कहे नहीं सकता करों तो क्या करों बोले बिना भी रहे नहीं सकता कहे दो कहे दो दिल की बाते ऐसा पल पे ओ नहीं ना रहू मैं ना रहे दो कले कल पे ओ नहीं ना नीन अपनी ना जैन अपना न दिल की कोई मात अपनी ना ओश अपने ना जान अपनी न दिल अपना ना रात अपनी अपनी बेकरारी का मैं खुद ही हूँ तमाशाई ना बोलू तो जुबा जलती है बोलू तो है रुसवाई है ऐसा दर इस दिल में जिसे अब सहे नहीं सकता मुझे तुम से महाबत है मगर मैं कह नहीं सकता करूं तो क्या करूं बोले बिना भी रहे नहीं सकता कह दो कह दो दिल की बाती ऐसा पल पिर हो नहीं ना रहू मैं ना रही तूं कली कल पिर हो नहीं करता है कि अधियु कि देखा एए देखा आराव से एक जगा भाइट जा मेरे होते हुए तुझे कोई जार से नहीं हार सकता है मेरा तिल बोल रहा है कोई पड़ी कड़बर होने वाजी है देखा शराब और शबाब दोनों इंसान को कमजोर कर दीते हैं क्या बात अड़ेगा कोई प्राब्लम मेरे तीन आद्मियों का खून हो गया बाबा किसे बेशक है तुम्हें इसलिए तुम राजन गैंग पर नदर रखो और मैं मैं आजे को देखता हूं एक अच्छे राजन इतिक्गे को कुछ आए ना आए लेकिन हार को जीत में बदलना जरूर आना चाहिए रमाकान चौधरी स्पीकिंग अलो इंस्पेक्डर साथ शालिमार बिल्डिंग के बेस्मेंट में जो फूर्ट हूए है उसमें जिल से छुटे हूँ मुझरिम अजे चौहान का हान है आप कौन बोल रहे हैं मैं बस समझ लिजे इस देश का एक जिम्मेदार नागरी बोल र जरूरत नहीं है किसी ने भी तुम्हारी तरफ आँख भरके भी देखा तो उसकी आँखें नोच लूँगा मैं आओ जरो मत मैं तुम्हारे साथ हूं सिर्फ तुम्हें पैचानना है को आदमी कौन है इतना याद रखना कि जिसने तुम्हारी जान बचाई है वो खुनी भ देखता तू इसे गोर से देखो इसने तीन मासूम लड़कियों का बलातकार भी किया है कि इन में से ईंवे नहीं क्या जीडन की इसनी बार तुम्हें पुलिस टेशन बुढ़ाया गया है जिदेशन पर पुलिस को शकYा उनWell को दुम्हारे सामने पेश किया गया और तुम कहती हो कि अनमें से कोई भी कातिल नहीं है। अगर इनमें से कोई कातिल है ही नहीं, तो मैं क्या करूँ, ऐसा ही किसी को पहचान लो। वो कातिल यहां है नहीं, या उसे तुम पहचानना नहीं जाती हो। आप जो भी समझे, उस राच जिसने मेरी इज़त बचाई थी, मेरे लिए वो भगवान था। टाहती है। कई यह इंस्पेक्टर सहाब क्या बात है आज यहां कैसे कहीं चन्ना बंदा मांगने तो नहीं आए इन में से किसी को पहचानते हो आहां कॉने यह यह वो लोग हैं जिनका कल रात कारपार्टी में मर्डर हुआ था इन्मेंसे कि जेब में तुमारे प्लब का काड में न अने ऊक्लम में आने वाले लोगों कोई यह काड्स मुख देजाते हैं तुम अपने आपको बहुत समझदार समझते हो तुम जैसे समझदार लोग कोई ना कोई ऐसी छोटी गलती कर बैठते हूं जो कानून के लिए बहुत बड़ी हो जा दिये में इंस्पेक्टर साहव आपके कानून से कोई अजनबी नहीं हूं है बहुत पुरानी जाने इससे अब तक चार बार गिरत्तार किया जा चुका हूं है और हर बार कून के इल्जाम आखरी मरतबा एक सब इंस्पेक्टर के कून का इल्जाम लगा गया तो कहीं ऐसा नहों के पांच भी मर्तबा कोई हाथ नहीं लगाएगा इन्हें किसी दिन नाइट ड्यूटी के वक्त किसी अंधेरी सी कली में मैं खोद इन से मुलाकात करूंगा उमर के हिसाब से हाथों में काफी दम लगता है ये दम मेरे हाथों को मेरी इमांदारी ने दिया है और एक इमांदार पुलिस आफिसर होने के नादे मैं तुम्हें सला देता हूं अपना वसीयत नामा बना कर रखो क्योंके मौत किसी भी वक्त तुम्हारे घर का दर्वाजा कटकटा सकती है कर दो कर दो अथिसर नादे दोने के दो Plan रखो कर मेरे वक्त तुम्हें तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाने की जब मैं जेल में था तो हर अफते कोई फोन करके मेरी खबर लिया करता था कि मैं कैसा हूं कब रहाऊंगा कल तक मैं समझता था कि वो मेरे बाबुजी थे लेकिन आज पता चला कि वो आप थे आपकी बेटी के साथ जो कुछ हुआ उसका मुझे बहुत दुख है लेकिन यह समय नहीं किया आप विश्वास करें या ना करें आपकी बेटी का तोशी मैं नहीं जूड बोलता है तू मुझे तरी किसी बात पर विश्वास नहीं है और होगा भी नहीं आपकी बेटी होश में आकर जिस दिन इस बात का इकरार करेगी कि यह गुड़ा मैंने नहीं किया तब भी आपको मुझ पर विश्वास नहीं होगा अगर आपको लगता है कि मुझे म अब मेरी बेगुनाही का सबूत दे दिया तो क्या आप अपने आपको कभी माफ कर सकेंगे कि अब कि अब कि कि अब कि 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 कौन हो तुम और आप घर में घुसे कैसे निकलो यहां से परना पुलिस को बलाऊंगी पुलिस चौना मुझे मैंना तु सुनाएगे पुलिस का कहा तुम बिल्कुल नहीं मानती वरना पुलिस लाइन अप में कि खुनी को बराबर पहचान देती है छूट नहीं बोलती है बाबा आप यह बताएगी कि वो हरामजादा था कौन बोल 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 देखो मैं नहीं जानती वह कौन तुम खुद को इस तकलीफ से बचा सकती हो अगर मेरे एक सवाल का चवाब देती है उस राच जिस लड़के ने तुम्हें बचाया वह कौन था मैं उसे नहीं जानता हूं तुम सच बोले हो पहले तुम उसे जानती नहीं थी मगर अब तो पहचानती हो अब तुम जूट बोल रही हो और जूट बोलने वाले लोग हमें अच्छे नहीं लगते हैं देखा इसे इतना माल कि यह सच बोलने लगे फिर भी नहीं माने तो उठा कर नीचे ठैंक दो देखा जाने से पहले एक बार कंफर्म करो कि वह लड़के जिन्दा ही अमर गई औ और हाँ पपलिक के बीच में खत्रा उठाने के जरूर नहीं है ओके आजे जिसकी तुम्हें तलाश है उसका पता मैं जानता हूँ कैसेट्स कहा है डेका यह जंग मेरी नहीं उन बेहनों की उन औरतों की है जिनकी जिनकी भरबाद करती तुम लोगों ने तेरी सबसे बड़ी जागीर वीडियो कैसेट्स थे ना सब मेरे पास हैं अगर चाहिए तो आकर ले जा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा अजय चोहान ठीका भाई इस बात की खबर फॉरन बाबा को करनी चाहिए अपनी कमजोरी बताओ अपने पार्टनर्स को अगर उनको पता चल गया कि कैसर्स मेरे पास नहीं है सबसे पह अ मेरे पीपल्ड़। क्थे कुषी क्थे कुषी अम्याँ एष संध बेटा, बनाजल थोड़ा ले. आफिय। आप्रणाम् दांगि गुद्याग कि रख्रयाम् टोश्मन का प्दा करने के लिए पहले-शिवा शे बर्म, शुब कर्मन से कभू ना डरू ना डरू बैरी सोजब चाहे लडू निश्चयकर अपनी चीत करू निश्चयकर अपनी चीत करू तुनो यहां किसकी मौत हो गई मौत मौत तो अब गोगी डेका मुझे हिंदुस्तान की हर उस औरत की कसम जिनकी सिंदकी तुम लोगों ने परबाद करती और अब तेरी मौत होगे कर तेरी मौत होगे झाल झाल कि आपिला शे कि इस चιड़ार हुई अपिलाइब डिछ चाया वह भी उतार कर दोचट लुब मेखगर दियो प्सक्ति अच्सित प्सका टृह भी नुद्धे लात जूह भी जुद्धे लाता युद्धे हैं हमदर्द अबलाओं का मसीहएं नहीं है बाबा क्या बाद एमोनिया ऐं बड़े परशान नजरा रहे हूं बात ही कुछ ऐसी है बाबा थीका बहुत प्राब्लम में है ये देखी मुझे उसके घर से क्या मिला हमने बहुत बड़ी गलती कि एमोनिया बहुत बड़ी गलती है हमने आजय को समझने में ना समझी कर दी है तुम फिकर मत करो बाबा समझ लो के अच्छे मर क्या वो शहर में जहां भी होगा मैं मौत बनकर वहां पहुत जाओंगा गोपाल का है मुझे बहुत भूख लगी थी इसलिक खाना लाने भीजा आता ही होगा लोग आ गया ओ ब्रादर जल्दी करो बहुत भूख लगी है इस कि सुफे पर अगया कि वह कि वहीं पहदा रहे हैं अधिरु दोस्ते रहा है के वह कुआ है मून है मैं बात कर रहा हूं मैं पब्लिक मिटिंग में चाहरा हूं क्या अ बाबाबा इसका बतलब अब यहां नहीं आ रहे हैं नहीं मौनिया पब्लिक मीटिंग में जाना बहुत ज़रूरी है और हाँ याद रखना उस हराम जाते ने डेका को मारा है मैंने कहा ना बाबा आप ते करमत कीजे इसके लिए तुम ने बहुत मज़दार चीज मंगवाई है अचा अचा अल बैस पब्लिक मीटिंग लिए हां गुड़ बाइ अब तो तुम तीनों को सबच में आगे होगा कि अगर हमारे वो कसेत हमें नहीं मिले तो तुम तीनों के स अब मैं तुम लोगों को बताऊंगा कि वो कसेट बनते कैसे हैं मैं इस लड़की के साथ एक कसेट पर तुझे मेरे साथ जो करना है कार मेरे के लड़की को छोड़ दे यह जहर इसे पिला दे या तो यह जहर पिएगा या तो फिर यह लड़की अपने कपड़े उतारेगी देखो देखो तुम रोग जैसा को गए वैसे ही करूगी अगर इसे छोड़ दो लीड़ नहीं रहे तुम्हें मेरे प्यार की कसम तुम्हें मेरे प्यार की कसम आई हाई क्या इशक है दल दल तुम्हे हाँ ।बजसे प्षूझ तुम्हें इस फिर देख कर लिए दिए कर दो कर दो और आ कर दो गहाए पर अबбई झाल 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 सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा और इन सबसे अच्छे ये मासुम बच्चे जो कि हमारे देश का भूश्य हैं कल नहीं हमारे देश की बाद दोर संभालनी है मगर इने में से कोई बच्चा बड़ा होकर दहे इसके लिए अपने पत्ति को मारेगा किसी लड़की की आबरू से खेलेगा मैं चाहता हूँ इन बच्चों को अभी से वो शिक्षा दी जाए जिससे कि इनके मन में भी नारी के प्रती वो भावना वो आदर पैदा हो जाए जो कि मेरे मन कि म solamente आए बावना मौ अग सी खेलेगा कि मुझ मौ कि मौ की वो श neces Itís दी खाहता हुझ। म म! मा, मा वयो, मार ने का दूपनाई एरा को पारिया के उनको पता दोंगी उनकी माते मुले कालंगो अपने अजय ने अपने गुंश मा, मा, मा ने मा ने झाल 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 झाल